आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल नए तरीके की हरा धनिया की chutney. आपने ऐसी chutney कभी नहीं खाई होगी, बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार बना लेंगे तो नाश्ते से ज़्यादा chutney को चाट चाट कर खाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो chutney बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सी का जार लिया है हमने और इसमें हम डालेंगे हरा धनिया। तो मैंने लगभग एक कटोरी के करीब हरा धनिया ले लिया है, जिसको धो करके अच्छे से काट लिया है। काटने से क्या होता है, जो धनिया है अच्छे से पिस भी जाती है। और यहाँ पर ज़रूरी पॉइंट कि जो धनिया के डंठल हैं, आपको कुछ डंठल का भी इस्तेमाल करना है। बहुत से लोग क्या करते हैं, इनकी सिर्फ पत्तियों को लेते हैं, पूरे डंठल फेंक देते हैं। आप किनारे की जड़ को अलग कर दीजिए, लेकिन डंठल को मत फेंकिए, इसमें बहुत बढ़िया खुशबू आती है और chutney का टेस्ट भी अच्छा होता है। तो बस इसको आप बारीक काट लीजिए ताकि पिसने में आसानी हो सके। अब यहाँ पर हम डालेंगे चार हरी मिर्च। तो मिर्च आप और ज़्यादा भी डाल सकते हैं, जैसा आप तीखापन पसंद करते हैं। साथ में इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पुदीना। अगर पुदीना नहीं है तो आप इसको स्किप कर दीजिए, क्योंकि गर्मियों में तो ये आसानी से मिल जाता है। अगर आप ये chutney बाद में बनाएंगी तो हो सकता है पुदीना ना मिले। तो मेरे यहाँ तो फिलहाल घर पर लगा हुआ है, तो मैं थोड़े से पुदीना की पत्तियाँ डाल रही हूँ। साथ में ही हम डालेंगे थोड़ा सा अदरक, करीब एक टुकड़ा हमने अदरक लिया है। और इसमें जाएगा बहुत बढ़िया फ्लेवर के लिए मूंगफली के दाने। तो ये कच्चे मूंगफली के दाने हैं, आप इसकी जगह रोस्टेड मूंगफली के दाने भी ऐड कर सकते हैं। इससे आपकी chutney का बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। लेकिन मूंगफली आप बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, मैंने दो छोटी चम्मच के करीब मूंगफली के दाने लिए हैं। अब हम इसमें एक सीक्रेट चीज़ और मिलाने वाले हैं, जिससे आपकी chutney में जान आ जाएगी और आपको विश्वास नहीं होगा कि हम इससे chutney इतनी बढ़िया बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने ली है आधी शिमला मिर्च। अब आप कहेंगे शिमला मिर्च वो भी hari chutney में, बट बिलीव मी गाइस बहुत बहुत टेस्टी लगती है। और इससे दो फायदे और होते हैं, एक तो chutney का कलर बहुत अच्छा आ जाता है, दूसरी जो chutney जब आप खाएंगे ना तो उसमें हल्का सा क्रंच रहता है जो कि बहुत टेस्टी लगती है। तो बहुत ज़्यादा बिल्कुल मत डालना, सिर्फ आधी शिमला मिर्च पर्याप्त है, ठीक है। अब इसमें हम डालेंगे आधा नींबू का रस, ताकि जो हमारी chutney है उसमें बढ़िया खट्टापन भी रहे। तो इसका बीज गिर गया है, मैं बीज निकाल देती हूँ। मुझसे हमेशा नींबू निचोड़ते समय बीज गिर जाता है, मैं कितने भी अलग कर लूँ फिर भी। तो लीजिए हमने नींबू भी निचोड़ लिया है। अब यहाँ पर ज़रूरी पॉइंट एक टिप दे देती हूँ। अगर आपको chutney ऐसे बना रहे हैं कि आप सोचिए दिन भर के लिए हो जाए या हम शाम को भी यूज़ कर सके, तो chutney का कलर क्या है, काला पड़ जाता है। तो आप इसमें क्या करिए, बिल्कुल थोड़ी सी इसमें चीनी मिला दीजिए, बहुत ज़्यादा बिल्कुल मत मिलाना वरना मीठी मीठी लगने लगेगी। बिल्कुल ज़रा सी चीनी, इससे भी थोड़ी सी कम। तो चीनी से क्या होता है, chutney का कलर जो है काला नहीं पड़ता है, बिल्कुल फ्रेश ग्रीन बनी रहती है। लेकिन मैं चीनी नहीं डालूंगी क्योंकि ये chutney मेरे यहाँ तुरंत ही खप जाएगी, मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में भी नहीं बना रही हूँ, इसलिए आप डाल सकते हैं अगर ज़्यादा बना रहे हैं। और इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक। अब हम इसका ढक्कन बंद करके इसको पीस लेंगे। फिर भी यहाँ पर कुछ मैं आपको टिप दे देती हूँ।
अगर आप चाहते हैं कि मिक्सी में हम सिलबट्टे जैसी चटनी बांटें, वैसा ही स्वाद हो, तो आप इसमें पानी ऊपर से मत मिलाइए, इसको ऐसे ही पीसिए। लेकिन इसमें आपको थोड़ी सा पानी मिलाना पड़ेगा क्योंकि मूंगफली के दाना है जो कि काफ़ी ड्राई हो जाते हैं। तो हम बिल्कुल ज़रा सा पीसते वक्त थोड़ा सा हमें जितनी ज़रूरत होगी उस हिसाब से पानी मिलाएंगे, बहुत ज़्यादा मत मिलाना। तो आप देख सकते हैं जो चटनी है हमारी पिस चुकी है। तो हमने पानी ज़्यादा ऐड नहीं किया है। अगर नॉर्मल हम मूंगफली के दाना ना डालते तो मैं बिल्कुल भी पानी नहीं डालती, क्योंकि धनिया पत्ती गीली होती है, धो करके हमने डाली है तो कुछ पानी इसमें रहता ही है। तो देखिए चटनी थोड़ी सी दरदरी अच्छी लगती है, जैसे कि सिलबट्टे की होती है। और ज़्यादा पानी डालने से क्या होता है, चटनी बहुत ज़्यादा बारीक हो जाती है, एकदम बारीक, जो कि खाने में अच्छी नहीं लगती। चटनी हमेशा इस तरह की होनी चाहिए, हल्का सा इसमें दरदरापन होना चाहिए। तो ये थी हमारी सीक्रेट चीज़ों के साथ बनी हुई hari chutney. एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा, डेफिनेटली आपको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। इस चटनी को आप पकौड़े, सैंडविच या किसी भी स्नैक्स के साथ खा सकते हैं या खाना के साथ भी आप बना सकते हैं। अगर आप केवल चटनी भर में रोटी खाएंगे, सूखी ही ऐसी खाएंगे, तो आपको इतनी टेस्टी लगेगी कि आपको सब्जी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.